Hello friends, आप लोग कैसे हो? मेरे ख्याल से आप अच्छे हो। तो आज मैं फिर से आई हूँ एक नए वीडियो के साथ, क्योंकि सर्दी का मौसम है, काफ़ी ठंड हो रही है। तो आज चाहती हूँ मैं कुछ गर्मा गर्म कुछ मसालेदार अच्छा सा कुछ चीज़ बनाया जाए। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ सूजी की मठरी, और ये चाय के साथ आप ऐसे भी ले सकते हो और इसको बना के तीन चार दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। आप जब भी आप मन करे आप खा लीजिए, बहुत अच्छा लगता है ये। मैंने लिए हैं डेढ़ कप सूजी। तो सूजी अगर बारीक हो वो भी अच्छी बात है, अगर सूजी बारीक ना मिले मोटी मिले तो एक बार इसको मिक्सी में चला लीजिएगा। तो उससे क्या होता है, जब हम इसको अच्छे से माइन करेंगे, अच्छे से माइन देंगे, इसको अच्छे से हमें हाथ से गूंदना है अच्छे से, तो ये आपको गूंदने में आसानी रहेगी। अगर सूजी बारीक भी है फिर भी एक बार आप इसको मिक्सी में चला लीजिएगा। अब इसमें डालूंगी कुछ मैं मसाले। अजवाइन डालूंगी, हाफ टी स्पून डालूंगी। अजवाइन को थोड़ा सा हाथ से मल के डालने से खुशबू अच्छी आती है। अब हाफ टी स्पून जीरा, साबुत जीरा, और इसमें मैं डालूंगी मेथी, कस्तूरी मेथी। इसको भी थोड़ा सा हाथ से मल के डाल देंगे, इसकी भी खुशबू बहुत अच्छी आती है। अब नमक डालेंगे अपने स्वाद अनुसार। अब इसमें मैं डालूंगी, मट्ठी में तो कभी भी नहीं डालते हैं लहसुन वगैरह, बट मैं इसमें डालूंगी। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप अवॉइड कीजिएगा, पर मुझे अच्छा लगता है मसालेदार मट्ठी में। तो ये गार्लिक पाउडर है, मैं थोड़ा सा डालूंगी। अगर आप चाहें तो गार्लिक को अच्छे से पेस्ट बना के थोड़ा सा डाल सकते हैं, या फिर अच्छे से चॉप कर लीजिए, वो भी डाल सकते हैं। और इसमें तेल डालेंगे करीब चार चम्मच। डेढ़ कप मैंने लिया है सूजी, चार चम्मच तेल। आप चाहे घी भी डाल सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिलाएंगे, अच्छे से मिला के इसको माइन देना है अच्छे से, तभी हमारी सूजी मट्ठी हमारी खास्ता और क्रिस्पी बनेगी।
ये हमने अच्छे से मयन दे दिया है। ऐसे करके जब मुट्ठी में ले तो ऐसा बननी चाहिए, ये बंधनी चाहिए अच्छे से, पर सूजी है अच्छे से बनती नहीं है। ये हमने अच्छे से मयन दे दिया है। अब इसको थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसको एक डो की तरह तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे, नहीं तो सूजी हमारी गीली हो सकती है। इसको हमें टाइट डो बनाना है। देखिए फ्रेंड्स, हमने अच्छे से इसको गूंथ लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा थोड़ा पानी देके और अच्छे से गूंथ लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने गूंथ लिया है। अब इसको क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी इसको छींट देंगे ऊपर से, क्योंकि सूजी बहुत पानी पीता है। अभी हमें इसको रेस्ट देना है करीब बीस मिनट, और ऊपर से तेल भी लगा देते हैं थोड़ा सा। अब इसको हम ढक के करीब बीस से तीस मिनट तक इसको छोड़ देते हैं। फिर हम मट्ठी बनाना शुरू करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, हमारे ये रखे हुए आधे घंटे हो गए हैं और ये आधे घंटे में ये काफ़ी सारा फूल गया था, इसको पानी सारा सोख लिया था। जितना पानी डाल दिया टाइट हो जाता है आधा घंटे रखने के बाद। फिर से आपको हल्का हल्का पानी देखिए इसको अच्छे से गूंथना है। तो मैंने इसको दस मिनट तक गूंथा है और ये अभी तैयार है। अब हाथ में थोड़ा तेल ले लेते हैं। अब इसको दो हिस्सा कर लेते हैं। इसको सिलेंडर की तरह एक शेप दे देते हैं। आपको जितनी बड़ी मट्ठी बनानी हो उसी हिसाब से आप ऐसे तोड़ लीजिए। अब इसको ऐसे करके गोल करना है। थोड़ा तेल लगाएंगे चिकना करके। अब इसको पूरे की तरह बेल लेंगे। ज़्यादा पतला नहीं करना है हमें, इतना ही मोटा रखना है हमें, इससे पतला नहीं करेंगे। अब हम एक चम्मच जैसा कांटा लेंगे, फोर्क लेके इसको छेद कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से करना है हमें। एक जैसे मट्ठी बनाते हैं मठरी, तो उसी हिसाब से इसको बनानी है, वही शेप देके, और इसको छेद भी कर दिया है। अब ऐसे करके हम सारे मठरी को बना के तैयार कर लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स, हम अपना मठरी को फ्राई करना शुरू करते हैं, छानना। ये सारा मठरी मैंने बना के तैयार कर लिया है। कम से कम बारह मठरी बने हैं। और तेल को हमें मीडियम ही रखना है। तेल हमारा गर्म भी हो चुका है।
जैसे ये सिकना शुरू हो जाएगा तो हम गैस को थोड़ा धीमी कर देंगे, नहीं तो ये अंदर से पकेंगे नहीं अच्छे से। एक मठरी मेरी फूल गई है। ये फूलने का कारण इसलिए है, अगर हम अच्छे से छेद ना करें तो हमारी मठरी फूल सकती है। देखिए फ्रेंड्स, हमारी मठरी सारे सेक चुकी है, फ्राई हो चुके हैं। अब इसको निकाल लेते हैं। इसी तरह से बाकी मठरी भी हम तल लेते हैं। दूसरी मठरी भी हमारा छन के तैयार है, अब इसको भी निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, इसको हल्का हल्का गोल्डन होते ही निकाल देना है, क्योंकि ये सारा कलर चेंज हो जाता है। आप देख पा रहे हैं, मैंने ये पहले तल के रखी है तो इसके कलर चेंज हो गई है। देखिए फ्रेंड्स, मेरा गर्मा गर्म मठरी तैयार है, मसालेदार। इसमें थोड़ा सा मैंने लहसुन डाला है जो फ्लेवर है, और कस्तूरी मेथी डाली है तो उससे घर में बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और टेस्ट के बारे में तो मैं आपको नहीं बता सकती, आप जब बनाओगे, ट्राई करोगे, आप खाओगे तो आपको कैसा लगेगा तो ज़रूर मुझे कमेंट्स कीजिएगा। और आज की वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं और इसके साथ चाय के साथ आप लीजिए, बहुत मज़ेदार। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Thank you.